यदा भूत पृथग्भावम् एकस्थमनुपश्यति तत एव च विस्तारं ब्रह्म संपद्यते तदा। शनिवार के कार्यक्रम में उपस्थित हूं आप लोगों के सामने। तबीयत ठीक नहीं है सर्दी के कारण, और टंकी के पानी से नहाना होता है, इस कारण से सर्दी जैसी है, सर्दी खांसी जुकाम की स्थिति है। और सुबह में ही हम लोग कार्यक्रम बना लेते हैं, सुबह नौ बजे से लेके बारह बजे तक हमारा कार्यक्रम बन जाता है। आज मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत होने के लिए जल्दी से सुबह में ना बना करके शाम में चार बजे कार्यक्रम बनाने बैठा हूं। और इसमें आप लोगों को मैं बताऊंगा वस्तुतः मोक्ष की गति, मोक्ष की गति के बारे में समझने की कोशिश करेंगे कि kundli में कैसे योग बनते हैं तो मोक्ष का मार्ग खुलता है। वस्तुतः मोक्ष के बारे में उसकी संपूर्णतया किसी कार्यक्रम में आप लोगों को मैं वस्तुतः बता दूंगा, पर मोक्ष के बारे में एक लाइन की परिभाषा, मोक्ष क्या है? शरीर मर गया, ध्यान से समझिएगा मोक्ष क्या है। शरीर मर गया, परीक्षाएं अभी बाकी हैं, तो शरीर की गति नष्ट हो गई, लेकिन वस्तुतः वो मोक्ष की प्राप्ति नहीं है। शरीर रहते अगर इच्छाओं की पूर्ति या इच्छाओं के साधने का कोई संकल्प ही नहीं है, कोई इच्छा ही नहीं है, वही मोक्ष है। मतलब मरने के साथ इच्छाओं का भी मरना हो गया। जीवन है और इच्छा अगर बाकी है और वही इच्छा जीवन के बाद मृत्यु तक बनी रहे, इसका अर्थ है कि व्यक्ति कभी मोक्ष को प्राप्त नहीं कर सकता। मोक्ष का वास्तविक अर्थ होता है इच्छाओं का मरण हो जाना। इच्छा कुछ भी नहीं है। यहां आप भक्ति के लिए, मोक्ष के लिए भी किसी भी तरीके से भगवान से कुछ भी नहीं मांगते, वही मोक्ष है। मतलब शरीर के साथ इच्छा भी खत्म तो मोक्ष की प्राप्ति हो गई। अगर शरीर जिंदा है और इच्छा की पूर्ति की अभिलाषा है कि ये मिल जाए, ये मिल जाए, तो वो व्यक्ति कभी भी मोक्ष को प्राप्त नहीं करता है। आप लोग समझ गए होंगे मेरे कहने का अर्थ क्या है कि आपके इच्छाओं का खत्म होना ही मोक्ष है, वो जीवित रहते हुए भी पाया जा सकता है। मैं आपके सामने ग्रंथ से ही एक बात कह दूं कि जन्म लग्न से छठवें, सातवें और आठवें भाव में, जन्म kundli में अगर छठवें, आठवें और सातवें भाव में गुरु बली होते हों, देवगुरु बृहस्पति अगर अपने इन्हीं राशियों में बैठे हों, या तो छठवें भाव में या सातवें भाव में या आठवें भाव में, तो व्यक्ति देवलोक की प्राप्ति करता है mrityu के उपरांत। ध्यान से समझिएगा, अगर आपकी kundli में भी छठवें भाव में, सातवें भाव में और आठवें भाव में देवगुरु बृहस्पति बैठे हों बलवान होकर के, तो ये व्यक्ति को देवलोक में लेके जाता है। चंद्रमा और शुक्र बली हो तो व्यक्ति को पितरलोक में स्थान मिलता है, व्यक्ति पितर बनता है। अगर छठवें भाव में, सातवें भाव में और आठवें भाव में भी शुक्र और चंद्रमा अगर मजबूत होकर के बैठे हों तो व्यक्ति पितृलोक में स्थान पाता है। साथ ही साथ अगर मंगल और सूर्य इन्हीं भावों में बली हों, क्रमशः छठवें, आठवें और सातवें भाव में, तो व्यक्ति mrityu लोक में ही वापस आता है, mrityu लोक में ही उसका फिर से गमनागमन बना रहता है। और एक बात अंतिम में लिखा है कि बुध और शनि अगर बली हो तो व्यक्ति नरक लोक में जाता है। कहने का तात्पर्य क्या है? अगर छठवां भाव, सातवां भाव और आठवां भाव गुरु से संपूर्ण हो, मतलब गुरु अपने ही इसी भाव में बैठे हों, तो व्यक्ति देवता के लोक में जाता है। और अगर इन्हीं भावों में शनि और बुध बैठे हों या बलवान होकर के बैठे हों अपनी राशि में या उच्चस्थ होकर के बैठे हों, तो व्यक्ति नरकगामी होता है। और अगर इन्हीं भावों में शुक्र और चंद्रमा बैठे हों छठवें, आठवें और भाव सातवें में, तो व्यक्ति पितर बनता है। और अगर सूर्य बलवान होकर के बैठे हों इन्हीं भाव में, तो व्यक्ति वापस इसी mrityu लोक में आता है। अब आइए आपको गीता जी के श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता जी के तेरहवें अध्याय के इकतीसवें श्लोक में भगवान के बारे में बात नहीं कही गई है। यहाँ पे बात साधक के बारे में कही गई है कि वो प्रत्येक प्रकार में, प्रत्येक जगह पे, हर एक प्रकृति के विभिन्न भावों में वो एकमात्र प्रकृति को अनुभव करता हो, परमात्मा का अनुभव करता हो और उसका दर्शन करता हो, वो व्यक्ति निश्चित रूप से परमात्मा को प्रिय होता है और भगवान का वो अति प्रिय हो जाता है, क्योंकि वो, अ, सर्वभूतमय हर जगह भगवान के उसी स्वरूप का दर्शन करता है और हर जगह भगवान को अनुभव में रखता है। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।